Welcome back दोस्तों इसे एक नई वीडियो के अंदर। दोस्तों आज काफ़ी शानदार अपडेट निकल के सामने आई है। काफ़ी कॉइन आज बड़ी रैली स्टार्ट कर सकते हैं। जी हाँ, कई कॉइन फ्लोकिनो कॉइन अगर बात करें तो उसने तो उसके अंदर तो रैली स्टार्ट हो भी चुकी है, वही बताएंगे कहाँ तक जा सकता है और SHIBA INU coin कब ऊपर जाने वाला है ये भी बताएंगे। और मार्केट, क्या मार्केट भाई संभल चुकी है, अब ऊपर ही बढ़ना है मार्केट को, ये भी बात करेंगे। तो करते हैं video start. Floki, Pepe coin और सभी मीम कॉइन की अपडेट देने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के अंदर, तो वीडियो के साथ एंड तक बने रहिएगा। सबसे पहले मार्केट कैप की यहाँ पे बात की जाए, two point four fifty four trillion हो चुका है। दोबारा से मार्केट का कैप के अंदर इंक्रीजिंग हुई है, यहाँ पे 1.43% चढ़ चुका है लगभग मार्केट कैप। वहीं पे दोस्तों बिटकॉइन की बात की जाए, बीटीसी कॉइन की, तो यहाँ पर नज़ारे कुछ चेंज होते हुए नजर आ रहे हैं। सतासी सॉरी सतासठ हज़ार दो सौ तैंतीस पे प्राइस पहुंच चुका है। तीन परसेंट के आसपास बिटकॉइन ने बूस्ट यहाँ पे दिखा दिया है। इथेरियम उनतालीस सौ चार हज़ार होने वाला है भाई बिल्कुल। और बाकी कॉइनों की बात की जाए यहाँ पे meme coin Shiba Inu coin की, तो यहाँ भी छोटी सी ग्रीनरी लौट आई है। मतलब मीम कॉइन आज फिर शुरू हो गए हैं दोस्तों। यहाँ पे जो करेक्शन थे वो रिकवर हो चुका है। और मैंने कल रात को जो मैंने वीडियो डाली थी उसमें मैंने टारगेट भी दिए थे SHIBA INU coin के और सपोर्ट्स भी बताई थी भी तीन हज़ार इक्यावन को अगर ये ब्रेक करता है नीचे को, जिसके चांसेज नहीं है, तब जाके हो सकता है थोड़ा और डाउन जाए, नहीं तो बुलिश ही रहने के चांसेज हैं। और मैंने पांच टारगेट भी SHIBA INU coin के दिए थे, अगर वो अचीव हो जाते हैं तो बड़ी रैली SHIBA INU coin के अंदर स्टार्ट हो सकती है। कल शाम वाली वीडियो जिसने नहीं देखी वो जाके देख सकता है। तो अभी क्या हो रहा है, 61% यहाँ पे इंक्रीज हुआ है प्राइस, थर्टी टू की सीरीज चल रही है SHIBA INU coin के अंदर। और वहीं पे बात की जाए दोस्तों Floki Inu coin, जिसको मैं हर टाइम रेकमेंड करता रहता हूँ हर वीडियो में, देख लीजिए आपके सामने है। Shiba एक परसेंट भी नहीं बढ़ा और यहाँ क्या हो गया, सोलह परसेंट अप हो गया और रैली स्टार्ट हो चुकी है Floki Inu coin के अंदर। ये कॉइन सबसे अच्छा रिटर्न, सबसे फास्ट रिटर्न दे सकता है। अच्छे तो सभी रिटर्न देंगे, Shiba भी देगा, लेकिन ये फास्ट चल रहा है सबसे, इसलिए इसको मैं रिकमेंड हमेशा करता रहता हूँ। और पिछली जनवरी 2023 से इसको रिकमेंड कर रहा हूँ मैं। और ट्रेडिंग वॉल्यूम यहाँ अभी भी चौंतीस परसेंट डाउन है, प्राइस अच्छा खासा सोलह सत्रह परसेंट के आसपास बूस्ट अपने वीडियो बनाते बनाते ही चला गया है। और वहीं पे दोस्तों Pepe Inu coin, यहाँ भी बात करी है, ये भी कॉइन धीरे धीरे लोगों का फेवरेट कॉइन होता जा रहा है। सात से आठ परसेंट का बूस्ट Pepe coin के अंदर देखने को मिल रहा है आपके सामने है। यहाँ भी रैली अभी भी स्टार्ट हुई है, मतलब अभी इंजन स्टार्ट ही किए हैं सभी ने, गाड़ियाँ भी भागने स्टार्ट हुई है। और अगला जो कॉइन है दोस्तों बोंक कॉइन, तो यहाँ गिरावट अभी भी बनी हुई है, छः परसेंट अभी भी करेक्शन के अंदर, चार ही बचा है। मतलब वीडियो बनाते बनाते भाई ये भी प्लस में आने वाला है, ऐसा यहाँ पे देखने को मिल रहा है। और ये कॉइन भी लोगों का चाहिदा कॉइन बनता जा रहा है धीरे धीरे, क्योंकि ये भी अच्छा रिटर्न देता हुआ नजर आ रहा है। और अठारह परसेंट इसकी ट्रेडिंग वॉल्यूम अभी तक डाउन के अंदर बनी हुई है। तो अब चलते हैं दोस्तों ट्विटर पे क्या अनाउंसमेंट है वो भी जान लीजिए, लेकिन उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है भाई कि मुझे सपोर्ट कीजिए, चैनल को कर लें सब्सक्राइब भाई, ताकि आपको हर crypto की, हर मीम कॉइन की अपडेट टाइम टू टाइम मिलती रहे। और टेलीग्राम का लिंक दे रखा है डिस्क्रिप्शन में, उसे भी जाके आप ज्वाइन कर सकते हैं।
तो आगे आगे बढ़ते हैं दोस्तों। पहला ट्वीट बिटकॉइन मैगजीन की तरफ से क्या निकल के आया, Federalist Tom Lee on CNBC, Bitcoin could be over डेढ़ लाख इन द नेक्स्ट बारह टू अठारह मंथ। तो यहाँ पे दोस्तों डेली जो बड़े लोग हैं, डेली अगर बात करें, कोई कह रहा है भाई एक लाख जून तक चला जाएगा, कोई कह रहा है डेली मतलब अनाउंसमेंट ऐसी निकल के आ रही है। ये तो बात क्लियर हो चुकी है, अभी एक लाख को तो बिटकॉइन पार करने वाला है, वो भी इसी साल के अंदर अंदर। जी हाँ, तीन महीने हुए हैं अभी, सॉरी मार्च चल रहा है अभी, एक साल पूरा ये पड़ा है अभी। और हाल्विंग को लेके भी यहाँ पे एक बड़ी अपडेट निकल के सामने आई है। There are now less than चौंसठ सौ blocks until the bitcoin halving. तो यहाँ पे भी चौंसठ सौ ब्लॉक ही बचे हैं। क्राकेन की ये अपडेट है दोस्तों, आपके सामने है हाल्विंग को लेके। ये भी हाल्विंग भी बिल्कुल नज़दीक आ रही है, जैसे जैसे प्राइस तो भाई बढ़ना ही है। तो ये साल तो कहीं ना कहीं बहुत ही शानदार ईयर्स रहने वाला है ये, और 2025 इसमें अच्छा खासा रिटर्न हर बंदा कमाएगा, ये तो कंफर्म हो चुका है। और यहाँ पे इन्होंने एक मूवमेंट और शेयर किया यहाँ पे हाल्विंग को लेके। और अगला ट्वीट है दोस्तों, शानदार ट्वीट है ब्लैक रॉक, जिसका डेली कोई भी वीडियो बनाता हो यूट्यूब पर, crypto की बात कर रहा हो और ब्लैक रॉक का नाम ना ले, ऐसा हो नहीं सकता, क्योंकि यहाँ पे डेली कुछ ना कुछ बड़ी अपडेट ब्लैक रॉक द्वारा दी जाती है। और ये ही बहुत बड़ी दो लाख के आसपास इन्होंने होल्डिंग कर रखी है बिटकॉइन की, दो से कम ही है लेकिन बढ़ती जा रही है डेली टू डेली। और यहाँ पे इन्होंने क्या कह दिया अब, BlackRock file to purchase spot bitcoin ETF for its global allocation fund. तो यहाँ पे भाई ईटीएफ को बाय करने की बात की जा रही है। बड़े लेवल की बातें जो होती है वो सिर्फ बड़ी कंपनियां ही कर सकती है। ब्लैक रॉक एक माइक्रो स्ट्रेटजी है, उन्होंने भी बड़ी होल्डिंग बना रखी है। तो क्या लगता है आपको इन्होंने क्या होल्डिंग बनाई है? दस पंद्रह हज़ार के लिए भी ठीक है, बिटकॉइन सत्तर हज़ार चला जाएगा बेच देंगे, नहीं, ये तो भाई लंबी रेस के घोड़े हैं। इनको यही लोग हैं जो इसको बिटकॉइन को उठा के डेढ़ लाख से भी ऊपर लेके जाने वाले हैं। अगर बिटकॉइन डेढ़ लाख जाएगा तो क्या समझते हो मीम कॉइन वहीं रहेंगे? ऐसा नहीं होगा। अल्ट कॉइन वहीं रहेंगे? ऐसा नहीं होगा। प्रॉफिट तो भाई हर कॉइन के अंदर मिलने वाला है। हाँ, बात यह है कि आपकी जो होल्डिंग है, आपका जो पोर्टफोलियो है वो अच्छा अच्छे लेवल का होना चाहिए, मतलब उसमें अच्छे अच्छे कॉइन होने चाहिए। जैसे Floki हो गया, मैंने Floki रिकमेंड मैं ज़्यादा करता हूँ हमेशा, आप लोग को सोचते होगे भी ये Floki का ही बोलता रहता है हमेशा, तो उसमें भाई गेन भी ज़्यादा आता है, इसलिए बोलता रहता हूँ। ठीक है दोस्तों, ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर कीजिए। नेक्स्ट वीडियो के अंदर अपने और भी अपडेट लेके आएंगे crypto के relative. Thank you for watching.